नमस्कार, स्वागत है आपका मीनाक्षी इस किचन में। आज मैं शेयर करूँगी आलू मटर पनीर की सब्ज़ी की रेसिपी। इसको बनाने के लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए। आलू और पनीर को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है और लिए हैं मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप मटर। मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर लिए हैं। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ ऑयल। हमें आलूओं को पहले शैलो फ्राई करना है। अब मैं इसमें डाल दूँगी ये आलू। आलू को हम मीडियम टू स्लो हीट पे शैलो फ्राई कर लेंगे, जब तक ये 80 परसेंट तक कुक ना हो जाए और हल्के से ये क्रिस्प ना हो जाए। और चलाते रहेंगे इनको बीच बीच में इस तरीके से। तो ये देखिए, ये आलू हमारे फ्राई हो गए हैं, इनको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। अब कढ़ाई में से सारा ऑयल हम निकाल देंगे, सिर्फ़ दो बड़े चम्मच ऑयल ही रहने देंगे। अब मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच जीरा। जीरे को हम क्रैकल होने देंगे। जब जीरा हमारा क्रैकल हो जाए, तब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है। प्याज को मीडियम हीट पे सौते कर लेंगे, जब तक कि हल्का ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो ये देखिए, प्याज हमारा सौते हो गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक और लहसुन। मैंने यहाँ पर ली पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और एक इंच का टुकड़ा लिया मैंने अदरक का। दोनों को ये मैंने रफली चॉप कर लिया। कुछ एक दो मिनट सौते करने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटरों को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है और इनको भी हम साथ में ही सौते कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा ऐड कर देंगे पानी और पानी डालकर एक बार इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इन सबको हम ढक्कन लगाकर पकाएँगे 10 मिनट के लिए स्लो हीट पे, या फिर जब तक टमाटर हमारे अच्छे से गल ना जाएँ। करीबन 10 मिनट बाद मैं इसको चेक कर रही हूँ। तो ये देखिए, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। गैस को मैं बंद कर दूँगी और इसे मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। जब ये ठंडा हो जाए तब मैं इसे डाल दूँगी ग्राइंडर के जार में। तो ये देखिए, ठंडा हो गया है ये, इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। वापस से कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक तेज पत्ता। अब मैं इसमें डाल दूँगी ग्रेवी जो हमने ग्राइंड करके रखी है। अब इस ग्रेवी को हमें फिर से अच्छे से भूनना है, पकाना है इसको अच्छे से हमें। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ मसाले। आधा चम्मच ऐड किया है मैंने लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ऐड करेंगे गरम मसाला, एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच ऐड करेंगे कश्मीरी मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
इस मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। कुछ एक दो मिनट भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। मैंने यहाँ पर कच्चे मटर लिए हैं। अगर आप फ्रोज़न यूज़ कर रहे हैं तो आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने मटर इसमें डाल दिए हैं। मिक्स कर लेंगे इनको एक बारी। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी शैलो फ्राई किए हुए आलू, क्योंकि आलू को भी हमने 80 परसेंट तक ही कुक किया था। वापस इसे हमें पकाना होगा। मिक्स कर लेंगे इनको एक बार अच्छे से। कुछ देर इस तरीके से भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी पानी। करीबन एक से डेढ़ कप पानी मैं इसमें डाल दूँगी। पानी डालने के बाद इसमें हम नमक की क्वांटिटी एडजस्ट कर लेंगे। एक उबाल आने पर इसे हम ढक्कन लगाकर पकाएँगे स्लो हीट पे करीबन 10 मिनट के लिए। 10 मिनट बाद एक बार इसे हम चेक कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये पनीर जो हमने कट करके रखा है। मिक्स कर लेंगे इसको हल्के हाथ से ताकि पनीर हमारा टूट ना जाए। पनीर डालने के बाद इसे हम फिर से ढक्कन लगाकर पकाएँगे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। लास्ट में एक बारी चेक कर लेंगे। तो ये देखिए, सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। एक आलू को हम कट करके देखेंगे तो ये देखिए आलू हमारा पक गया है। गैस को मैं बंद कर दूँगी और सब्ज़ी को मैं सर्व करूँगी। आप चाहें तो इस सब्ज़ी को किसी पार्टी के लिए एज अ मेन कोर्स भी बना सकते हैं। तो तैयार है हमारी आलू मटर पनीर की सब्ज़ी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, ये बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाएँ ताकि नई वीडियोस का मैसेज आपके पास आ सके।